अभ्यास फोर का जो है प्रस नम्मर दू है यक्ष ताघन रिणी बटा यक्ष ताघन का मान ग्या के जिए यदि यक्ष रिणी बटा यक्ष के मान जो है चोबिस बटा पांचे यस सुत्र है हमारा A माइनस B का घन बरावर हता है A का घन माइनस B का घन माइनस तीन गुड़े A गुड़े B कुष्ट में A माइनस B अब इसी के आधार पर हम इसे ज्याद कर लेंगे यक्ष माइनस एक बटा यक्ष का के फो गया आने पाले पत का घन यक्ष का घन रेंग एक बटा यक्ष का घन रेंग तीन पाला पादा दूसरा पर यक्ष गुड़े एक बटा यक्ष कोष्ट में यक्ष माइनस एक बटा यक्ष कोष्ट में अब हमें आ दिया है यक्ष रेंग एक बटा यक्ष का मान जो है 24 बटा 5 तब रख दें 24 बटा 5 कोष्ट बन का घन बरावर यक्ष का घन रेंग एक बटा यक्ष गन अब यह है और यह कर जाएगा तरीर तीन हो गया यक्ष रेंग एक बटा यक्ष का मान जो है दिया है 24 बटा बटा 5 अब गुड़ा कर दें 24 में 24 ती गुड़ा कर दें पहले तो 4 चव को 16 हो गया 4 दूनी 8 एक 9 दूर चव को 8 दूर दूनी 4 ते 6 हो गया 9 आठ 17 हो गया 4 एक 5 हो गया फिर इसमें हम 24 रिगुड़ा कर दें चार चव का 24 चासा से 28 है दूर तीस चार पचे 20 तीन तेईस दूर शका बार है दूर सती 14 पंदर है दूर पचे 10 से 11 पह गया दूर चार दूर आठ तीन तेईस पह गया तेरा जार आठ सो चोविश बटा पचवा पचीश पचे एक्सव पचीश बराबर यक्ष्धान रिड़ एक बटा यक्ष्धान रिड़ अब चोविश में तीन से गुड़ा कर दें तीन चोग को बार है तीन दूर निच्छा एक साथ बहत्तर पचा पांच हो गया पच्छानतर कर दें यह हो गया तेरा जार आठ सो पचीश बटा एक सो पचीश अब यह पच्छ से धर आएगा तो रिड़ का जो है धन हो जाएगा बहत्तर बता पांच अब बराबर हो गया यक्स घं रिड़ एक बटा यक्स घं अब इसका एस्चिम निकालते है तो इसका ACM जो हो है, 125 हो गया, 125 चक्कम, 125 तो यह हो गया, 13825 में एक सिगुड़ा करेंगे तो उतना ही होगा, 13825 और एक सो पचीस है, तिसमें हम पांच से भाग देते हैं, तो यह एक सो पचीस हो गया, पांच से भाग दे दें, तो पांच दूनी, दस, पचवाँ पचीस अन्य, पचीस आ गया, पचीस में हम जो है, 72 में पचीस इगुड़ा कर दें, पांच दूनी, दस, पांच सत्य पचीस, एक छत्तिस, दू दूनी, चार, दू सत्य चवदर, जेरो, चार्दर, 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 साथ, एक आठ, एक अठारा सो, धन, अठारा सो, अब इसको हम, यक्स घन, रिन रेग बटा, यक्स घन, अब इसको जोर दें, पांच, दू, आठ, आठ, सोलर, तीन, एक, तीन, एक चार, एक पांच, एक, बटा, एक सो, पचीस, बराबर हो गया, यक्स घन, रिन रेग बटा, यक्स घन, इसका छोटा रूप करना चाहते हैं, तो इसमें डिवाज कर दिजिए, चाहें किसी संध्यास कर दिजिएगा, उसका मान निकल दाएगा, या हो गया यक्स ता घान रीड़ एक बटाए यक्स घान बराबर हो गया सोरह अजार छहसो पंद्रह अजार छहसो पचीश बटा एक सो पचीश यह हमारा यह प्रेस नमबर तीन है यह यह स्कॉयर धान एक बटा यस्कॉयर बराबर बयासी बटा नौ है तो यक्स घान रीड़ यक्स घान का मान पूछ रहा है कितना होगा यह स्कॉयर है लेकिन इसमें जो है इसकॉयर नहीं है इसकॉयर का जो हम यक्स धान एक बटा यक्स का मान निकालने पहले देखें तो यह सुत्र होता है आपका ए प्लस बी का जो है इसकॉयर होता है ए का इसकॉयर प्लस बी का इसकॉयर प्लस टू ए भी होता है इसी के आधार पर हम इसको पहले रखें तो कोश्ट में ए प्लस बी यक्स धन एक बटा यक्स इसकॉयर हो गया धन दू गुड़े यक्स गुड़े एक बटा यक्स बराबर हो गया यक्स धन एक बटा यक्स का इसकॉयर हो गया अब यक्स इसकॉयर धन एक बटा यक्स इसकॉयर का मान जो है एक मिनट यक्स इसकॉयर धन एक बटा यक्स इसकॉयर का मान जो है बयासी बटा नव है तो यहां हम लिख जें बयासी बटा नव धन धन यहां यहां कट गया दू एक सिकॉड़ा की आतर दो हो गया स्वेट्फ्स इसकॉयर को अब जो है यक्स धन एक बटा यक्स का इस्पायर हो गया, अब इसका जो है हम AICM निकाल दें, यह हो गया 9, 9 एककम 9, तो 82 एककम 82 हो गया, धन 9 दुनी 18 हो गया, बराबर यक्स, धन 1 बटा, यक्स का इस्पायर हो गया, अब इसको जोड़ दें आठ दू दस हो गया आठ एक नो एक दस अन्य सो बटा नो बराबर हो गया यक्स धान एक बटा यक्स इसक्वायर का इसक्वायर हो गया तो हम यक्स धान एक बटा यक्स बराबर कुतना होगा यक्स धान एक बटा यक्स बरावर हो जाएगा करड़ी में या बर्ग में दिख देंगे सब बटा जो है नव हो जाएगा दधा में सब तीन तरीके नव अन्य दस बटा तीन आ गया यह हो गया यक्स धान एक बटा यक्स बरावर हो गया दस बटा तीन अब देखिए है इसका हमको मान निकानला है यह हमारा फिर दुसरा सुत्रा रहा है A प्लस A माइनस B का के बराबर होता है A का घंड माइनस B का घंड माइनस 3 कोष्ट में नहीं गुड़े A B कोष्ट में A माइनस B होता है अहां यह हमारा मान पुसरा है तब इसमें चलें हम यक्स काघं या यक्स धान एक बटा यक्स काघं फिर यक्स काघं औरी एक बटा यत गड़े तीन गुड़े पाला पता दुसरा पर यक्स गुड़े एक बटा, यक्स कोष्ट में यक्स अरिन एक बटा, यक्स कोष्ट बटा, अब जो है यह आर्या कट गया, तो कोष्ट में यक्स धान एक बटा, यक्स का घ्हान बराबर हो गया, यक्स पर घ्हान अरिन एक बटा, यक्स का घ्हान यह आर्या कट गया, अरिन जो है, तीन, कोष्ट में यक्स अरिन एक बटा, यक्स हो गया, अमने जुआ नीचे निकाला था यक्स धन तेया हो गया दस बटा ते निकला था तेया हो गया कागहन बराबर यक्स धन रिंग एक बटा यक्स धन रिंग तीन गुड़े दस बटा तीन अब इसको तोड़ दें ददहा में सव दहा में एक हजार तेया हो गया तीन तरीक नव तरीक सताईस बराबर हो गया यक्स धन रिंग एक बटा यक्स धन रिंग दस तेया हो गया तीस बटा तीन पच्छांतर कर दें तो तो सव एक हजार बटा सत्ताईस या देरिडात्मक तो इधर आईगा पच्छ में अनिवाएं तो या धनात्मक हो जाता है तीस बटा तीन हो गया बराबर यक्स का घन रिंग बटा यक्स का घन रिंग बटा यक्स का घन रिंग जो है हाओ सताईस हो गया है तिया हो 27 एक हम 27 एक हजार एक हजार 14 तीन नमा 27 न होगा रहा है इसमें नव से गुड़ा का दें नव सुनना सुनना नवत्रिक 27 हो गया अब हो गया यक्स घंड रीड़ेग बटा यक्स अब इसमें से हम खटा दें जीरो में से जीरो गया हो गया दस में से साथ गया तीन हो गया नो में से दू गया साथ बटा 27 बराबर यक्स घंड रीड़ेग बटा एक्स याँ यक्स ग्हान रिंड एक बटा यक्स ग्हान बरावर साथ सो तीस बटा सथ पाइस यह हमारा एंसर हुआ देखिए अब भ्यास फोर भी का जो है पाला दूसरा और तीसरा हो गया है इसके बात जो है प्रस नमर चार जो है समवार को जो है पढ़ाए जाएगा और इसी जो है आप हल करें और इसा भ्यास को समझें और समझ करके आगे लगाएं धन्यवाद